आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। GSTR-9 में अगर आपने कोई टैक्स पे करना भूल गए हैं, आपने कोई टैक्स पे नहीं किया है, तो उसका क्या ट्रीटमेंट करना है, या फाइनेंशियल ईयर 21-22 की ट्रांजैक्शन को अगर आपने 22-23 में दिखाया है तो उसका क्या ट्रीटमेंट करना है। चलिए इस वाली बात को हम क्या करते हैं, केस स्टडी से ले लेते हैं। केस स्टडी क्या है, मिस्टर राधेश्याम है, एक रजिस्टर्ड पर्सन है और उन्होंने आउटवर्ड सप्लाई करी 1 लाख रुपए की। केस स्टडी को जरा ध्यान से समझना कि किसी ने आउटवर्ड सप्लाई करी 1 लाख रुपए की, कौन से फाइनेंशियल ईयर में, फाइनेंशियल ईयर 21-22 में, और CGST और SGST नौ नौ हजार रुपए कलेक्ट करा फरवरी 2022 में। अब फरवरी 2022 में उन्हें अपनी थ्री बी में भी ये दिखाना था और अपनी GSTR-1 में भी दिखाना था। उन्होंने क्या करा, अपनी GSTR-1 फाइल करी और अपनी जो डिटेल थी वो टेबल नंबर 4 में डाल दी, ठीक है ना जी, GSTR-1 के टेबल नंबर 4 में डाल दी। ये वाली डिटेल ऑटो पॉपुलेटेड होकर GSTR-9 की टेबल में आ गई होगी। लेकिन राधेश्याम जी ने गलती क्या करी, उन्होंने क्या करा, but he has not furnish taxable value of such supply in three B. उन्होंने थ्री बी के अंदर इस सप्लाई को नहीं दिखाया जो फरवरी 2022 की थ्री बी में जाना था, और ना ही उन्होंने कोई टैक्स पेड करा, जबकि वो टैक्स उन्होंने कस्टमर से कलेक्ट कर लिया था, वो पे नहीं करता। ऐसी बहुत लोगों की समस्याएं होंगी। तो इस केस स्टडी का सॉल्यूशन क्या है? अब भाई अगर हम इसका इंपैक्ट देखें कि चूंकि उन्होंने GSTR-1 अपनी सही फाइल कर दी थी तो वो वाली वैल्यू हमारी टेबल फोर बी में आ गई होगी GSTR-9 में, लेकिन उन्होंने थ्री बी में उस डिटेल को नहीं डाला तो टैक्स पे नहीं हुआ। तो जो टैक्स पेबल की फिगर आती और जो टैक्स पेड की फिगर आती टेबल नंबर 9 में वो नहीं आई। तो अब सर इस केस में बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन बताओ। मैंने कहा बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन इस केस में क्या है? If tax has been paid, दो बातें होंगी कि भाई सामने वाले व्यक्ति ने टैक्स पे करा होगा, टैक्स हो सकता है अप्रैल से नवंबर में पे किया हो, ठीक है ना जी, हो सकता है कि आज 3 दिसंबर को, 5 दिसंबर को, 8 दिसंबर को टैक्स पे किया हो जब आप GSTR-9 फाइल कर रहे हैं। तो दोनों ही केस में ट्रीटमेंट अलग-अलग होगा। सर अगर हम आज फाइल कर रहे हैं तो क्या होगा? मैंने कहा देखो अगर आप आज फाइल कर रहे हो तो आपको वो टैक्स DRC 03 से पे करना है।
तो डीआरसी जीरो थ्री से पे करने के केस में कुछ भी आपको नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ आपको टेबल नंबर 9 में टैक्स पेबल को बढ़ा देना है। टेबल नंबर 9 में टैक्स पेबल को बढ़ा देना और कुछ नहीं करना। सर मैं तो ऐसा करता हूं डीआरसी जीरो थ्री से पे नहीं करूंगा, मैं तो क्या करूंगा, जब नवंबर की रिटर्न 20 दिसंबर को फाइल करूंगा थ्री बी, उसमें दिखाऊंगा। मैंने कहा भाई ऐसा बिल्कुल भी मत करियो, अगर तुम ऐसा करते हो तो वो जो टैक्स पे माना जाएगा वो 21-22 का टैक्स पे माना ही नहीं जाएगा, वो टैक्स पे माना जाएगा किसका, 22-23 का। तो तुम्हें उस टैक्स को 22-23 से एडजस्ट करना पड़ेगा या रिफंड लेना पड़ेगा। इसका मतलब हुआ क्या कि 21-22 का अगर कोई टैक्स पे करना आप भूल जाते हो तो आप 30 नवंबर के बाद आपके पास एक ही ऑप्शन है कि आप उसे डीआरसी जीरो थ्री से पे करो। इस वाले ऑप्शन पे मत जाना, मैं आपको ये कभी भी सजेस्ट नहीं करूंगा। अरे नहीं सर, हमने तो अप्रैल से नवंबर की जो हमारी रिटर्न्स जानी थी अक्टूबर तक की, उसी में दिखा दिया। तो मैंने कहा अगर आपने उसे दिखाया है थ्री बी के थ्रू तो बहुत अच्छी बात है। तो इस केस में क्या करोगे आप, जो आपकी सप्लाई थी उसे टेबल 10 में शो करोगे GSTR-9 के, और उससे रिलेटेड जो टैक्स था उसे टेबल नंबर 14 में दिखाओगे, पेबल में भी और पेड में भी। लेकिन जैसे ही आप यहां पर टेबल नंबर 10 में दिखाओगे तो आपकी सेल बढ़ जाएगी, तो इसलिए उस अमाउंट को आप टेबल नंबर 4 से भी रिड्यूस करोगे। अगर आपने, अगर आपने टेबल नंबर 4 से उसे रिड्यूस नहीं करा तो वो सप्लाई दो बार दिखाई जाएगी, इसलिए आपको वो टेबल नंबर 4 से रिड्यूस करनी है, टेबल 10 में दिखाना है और टेबल 14 में दिखाना है। ठीक है जी। अगर आपने अप्रैल से 30 नवंबर तक डीआरसी जीरो थ्री से पे करा, ठीक है ना जी, करना था थ्री बी से लेकिन आपने नहीं करा, आपने कहा मैं तो डीआरसी जीरो थ्री से पे करूंगा, मैं तो अपनी 22-23 की रिटर्न नहीं बिगाड़ता, तब आपको यही ट्रीटमेंट करना है। टेबल नंबर 9 में सिर्फ टैक्स पेबल को बढ़ा देना है, टेबल नंबर 10 और 14 को टच नहीं करना है। तो ये एक केस स्टडी थी जो हमने आपको बताई। इस तरीके से GSTR-9 पर लगभग 15-20 केस स्टडी बन सकती है। तो हमने क्या करा है, वो 15-20 केस स्टडी को अपनी एक बुक में बनाकर रख दिया है। तो अगर आप हमारा GSTR-9 9C का वेबिनार लेते हो तो आपको उस वेबिनार के अंदर ये सारी की सारी केस स्टडी बताई जाएंगी।
और अगर आप हमारी बुक लेते हो तो बुक में भी इन सारी केस स्टडी को डिस्कस किया गया है। तो सर वेबिनार कब है हमारा GSTR 9 9C पे? तो मैं आपको बता दूं जो हमारा वेबिनार है GSTR 9 9C पर, वो हमारा है इस संडे को 11 बजे से। तो अगर आपने अभी तक इसके लिए रजिस्ट्रेशन नहीं कराया तो रजिस्ट्रेशन करा लो। और अगर आप पूरे साल के लिए रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, जिसमें हम लगभग 30 सेमिनार देंगे, जिसकी वैल्यू लगभग बारह तेरह हजार रुपये हमारे सारे वेबिनार्स की, वो आप मात्र 4000 में करा सकते हो पूरे साल में। तो ये केस स्टडी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। ये हमने अपनी बुक में दी है, अगर आपने अभी तक इसे ऑर्डर नहीं करा है तो इसे ऑर्डर कर ले। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं क्या इस तरह की केस स्टडी के ऊपर वीडियो बनाएं हम या नहीं बनाएं। आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.